आप सभी हमारे डियर सेकेंड ईयर के लिए। तो आज के वीडियो बहुत ही शानदार होने वाला है और आज के वीडियो से आप लोग समझिए कि आपका जो है 10 या 15 नंबर का एक लॉन्ग क्वेश्चन आने वाला है, ठीक है ना। तो ये वीडियो आप सभी को बहुत ही शानदार तरीके से मार्क्स देगा, क्योंकि आज हम क्वेश्चन ही कुछ ऐसा लेकर आए हैं। पहला क्वेश्चन लेकर आए हैं OCD के ऊपर। OCD क्या होता है, किस कारण से होता है, इसका क्या उपचार है और इसका क्या प्रबंध है, ठीक है ना। तो पहला OCD लेकर आए हैं। दूसरा क्वेश्चन जो लेकर आए हैं वो है आपका फार्माकोलॉजी के ऊपर, Psychopharmacology के ऊपर, ठीक है ना, मनो औषध विज्ञान के ऊपर। उसके बाद जो है कुछ दवाइयाँ का एग्जाम्पल और उसका प्रभाव लिखेंगे, ठीक है। उसके बाद एक क्वेश्चन लेकर आए हैं कि किसी भी पेशेंट को, जो मनोरोग पेशेंट हो, उसको जो है कैसे मनोरोग के अस्पताल में भर्ती कराया जाता है और कैसे उसको जो है डिस्चार्ज किया जाता है, छुट्टी किया जाता है। तो भर्ती और छुट्टी का प्रोसेस लिखेंगे एक मनोरोगी का, ठीक है। चारों के चारों क्वेश्चन अपने आप में इंपॉर्टेंट है। आपके पाँच नंबर शॉर्ट क्वेश्चन या लॉन्ग क्वेश्चन में पूछेगा। देखिए लॉन्ग क्वेश्चन को ही शॉर्ट में और शॉर्ट को ही लॉन्ग में पूछा जाता है, समझ गए, एक बात ध्यान में रखिएगा। चलिए यहाँ पे हम लोग देखने वाले हैं। पहला प्रश्न है OCD क्या होता है। देखिए OCD होता है ना, यह जो है चिंताग्रस्त, यह एक बाध्य करने वाला दवाइयाँ है, सॉरी बीमारी है, मानसिक बीमारी है और यह न्यूरोसिस बीमारी है। आप लोग पढ़े हैं ना कि मेंटली प्रॉब्लम, मेंटल इलनेस को दो कैटेगरी में बांटा गया है, एक न्यूरोसिस और एक साइकोसिस, ठीक है ना। तो न्यूरोसिस प्रकार का ये OCD है और ये OCD होता है तो ये जो है आपका उतना ज़्यादा खतरनाक नहीं होता है जितना ज़्यादा खतरनाक जो है आपका ये वाला साइकोसिस होता है। तो ओसी OCD हो गया। उसके बाद आपका OCD के बाद हम लोग बोलते हैं एंजाइटी, ये सब जो है आपका न्यूरोसिस है। वहीं पर बात किया जाए सिजोफ्रेनिया, डिप्रेशन, मेनिया, ये सब जो है आपका साइकोसिस है, ठीक है। तो चलिए देखते हैं OCD को हम लोग चिंताग्रस्त बाध्यता बोलते हैं, समझ गए ना, चिंताग्रस्त बाध्यता विकार बोलते हैं, ऑब्सेसिव कंपल्सिव डिसऑर्डर। ऑब्सेसिव यानी ऑब्सेशन का मतलब होता है कि किसी भी चीज़ को बाध्य हो जाना, किसी भी चीज़ को करने में बाध्य हो जाना, मतलब मजबूर हो जाना, वही ऑब्सेसिव होता है। और जब आप किसी भी चीज़ को करने में बाध्य हो जाएंगे तो मतलब उसको बार बार करेंगे तो ये ऑब्सेशन होता है, ऑब्सेसिव होता है। कंपल्सिव का मतलब होता है कि कंपल्सिव का मतलब होता है कि किसी भी चीज़ को करने के लिए बाध्य हो जाना। कंपल्सिव मतलब एकदम नीड, मतलब एकदम बाध्य हो जाना। तो ऑब्सेशन मतलब रिपीटेड होता है, बार बार होता है, समझ गए ना। और कंपल्सिव मतलब होता है कि बाध्य होना, मतलब किसी भी चीज़ को बार बार करने के लिए बाध्य होना ही ऑब्सेशन कंपल्सिव डिसऑर्डर कहलाता है, समझ गए। जैसे जैसे हमने चाहे चाहे किसी व्यक्ति को देखते होइएगा, अगर उससे ऑफिस जाना है तो या किसी महिला को, वो गैस बंद कर देगी, लेकिन वो गैस बंद कर देगी, खाना उस पर चढ़ा हुआ है, उस पर खाना खाना उसका पक रहा था लेकिन खाना हो चुका है, तो वो जो है झटपट में क्या करेगी, गैस बंद कर देगी और अपने काम में लग जाएगी। कुछ देर के बाद उसको ध्यान में आएगा कि ओ हो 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 मेरा तो खाना जल जाएगा, मैं गैस के अभी तक जला ही छोड़ दी हूँ, तो जाकर देखती है धड़ाक से, तो वहाँ पर जाती है तो पता लगता है वो तो हमने तो बंद रखा है। तो यही एक प्रकार का आदमी के अंदर जो है बाध्य आ जाता है किसी भी काम को बार बार करने के लिए, समझ रहे हैं ना। तो वही ऑब्सेसिव कंपल्सिव डिसऑर्डर है। जैसे गेट में लॉक कर देंगे, ताला मार देंगे और कुछ दूर जाएंगे या ऑफिस में जब चले जाएंगे या किसी काम पर चले जाएंगे, कॉलेज चले जाएंगे, तो आपको दिमाग में कहीं ना कहीं ये भी खटकने लगेगा कि हमने गेट खुला छोड़ दिया है या गेट में ताला मारा है या नहीं मारा है, अब कैसे जाऊँ यहाँ से, ये वो, मतलब उस चीज़ के प्रति ज़्यादा बाध्य हो जाता है, समझ गए ना, और उससे दोबारा जो है व्यक्ति करने के लिए बाध्य हो जाता है। तो यही जो चीज़ें होता है ऑब्सेशन कंपल्सन डिसऑर्डर होता है, समझ गए। चलिए देखिए, इस रोग में व्यक्ति के दिमाग में कोई एक विचार बार बार आता है, जिसको ऑब्सेसिव कंपल्सिव डिसऑर्डर होता है ना, तो यह न्यूरोसिस स्नायु विकार होता है। तो इसमें एक विकार, एक ही बात जो है या एक ही विचार बार बार व्यक्ति को दिमाग में आता है, ठीक है ना। हालांकि यह व्यक्ति, हालांकि वह व्यक्ति जिसको मन में बार बार कोई विचार, कोई चीज़ आता है, तो यह व्यक्ति जानता है कि यह विचार गलत है। व्यक्ति जान रहा है कि यह विचार गलत है, जैसे कि ताला मार दिया है लेकिन वो जान रहा है कि हम ताला मार चुके हैं, ताला मार कर आए हैं, लेकिन फिर भी माइंड में ये घूमते रहता है कि यार हम ताला मारे हैं या नहीं मारे, मतलब असमंजस, असमंजस की अवस्था, समझ गए ना। तो OCD भी एक प्रकार के असमंजस की भी अवस्था है, जहाँ पे लगेगा कि हम ये काम किए हैं या नहीं किए हैं, लेकिन हम जान रहे हैं कि वो काम हम कर चुके हैं, लेकिन फिर भी मन में इस तरीका से घूमते रहता है कि लगता है कि मन में दुविधा होते रहता है कि हमने ये काम किया है, नहीं किया है, किया है, नहीं किया है, समझ गए ना। तो उसी प्रकार से यह मन में एक जो है बार बार आने वाला विचार होता है। हालांकि व्यक्ति जानता है कि ये काम गलत है, एक विचार गलत है, किंतु फिर भी उसके दिमाग से ये चीज़ें हट नहीं पाता है, मतलब बैठ जाता है, समझ गए ना। इन निरर्थक विचारों को बार बार आना, दिमाग में आना ऑब्सेशन कहलाता है या ऑब्सेसिव कहलाता है, ठीक है ना। कोई भी चीज़ें दिमाग में बार बार आ रहा है, भले ही वो विचार गलत ही क्यों ना हो, व्यक्ति जान रहा है कि हमने काम कर चुके हैं, लेकिन फिर भी वो दिमाग में बार बार आ रहा है, यानी वो ऑब्सेशन है। वो क्या है आपका, वो ऑब्सेशन है, यानी बार बार जो है दिमाग में घूम रहा है। तो ये हो गया आपका ऑब्सेशन, यानी ऑब्सेसिव हो गया, समझ गए। चलिए अब कंपल्सिव क्या होता है समझ लीजिए। बाध्यता क्या होता है, तो यह विचार रोगी की विशेष कार्य को बार बार करने को बाध्य करते हैं। अब जो व्यक्ति के मन में विचारे आता है, भले वो विचार व्यक्ति जानता है कि हम काम कर चुके हैं, भले चीज़ें गलत क्यों ना है, लेकिन बार बार वो विचार आता रहता है, और वो जो बार बार विचार आना यानी कंपल्सन जो होता है उसको व्यक्ति करने के लिए बाध्य हो जाता है। यानी यह रोगी जो है विचार, देखिए यहाँ पे यह विचार रोगी की विशेष कार्य को बार बार करने को बाध्य करते हैं, जिसे कंपल्सन कहते हैं, ठीक है ना। बार बार किसी भी चीज़ को ए, सोचना या बार बार किसी चीज़ को करने का लिए जो बाध्य करता है तो उसे कंपल्सन कहते हैं, समझ गए। वे रोगी जिनमें इन विचारों को बार बार आना एवं कार्य करने की बाध्यता दोनों ही पाए जाते हैं, उस रोगी के इस अवस्था को ऑब्सेसिव कंपल्सिव डिसऑर्डर कहते हैं। अब जिस व्यक्ति में बार बार कोई चीज़ें आता हो, भले वो चीज़ें व्यक्ति कर चुका है, उसे कंप्लीट कर चुका है, लेकिन लगता हो कि ये काम हम कंप्लीट नहीं किए हैं, समझ गए ना। या कोई ऐसे विचार आता हो जो लगता हो व्यक्ति को कि ये गलत है, लेकिन फिर भी उसे लगता हो कि ये कामें करना चाहिए, समझ गए ना। इस तरीका से थॉट आता है कि व्यक्ति असमंजस में पड़ता है, उस चीज़ को करने के लिए पुनः करने के लिए बाध्य हो जाता है, जो विचारे बार बार आ रहा है, समझ गए ना। तो यही विचारे बार बार आना और उसको करने के लिए व्यक्ति बाध्य हो जाता है, तो यही जो विकार होता है यही ऑब्सेसिव कंपल्सिव डिसऑर्डर कहलाता है, समझ गए। चलिए ये चीज़ समझ गए। अब उदाहरण के लिए यहाँ पे आप लोग देख लीजिए, उदाहरण के लिए कई बार किसी स्थान पर ताला लगा देने के बाद भी व्यक्ति को शंका रहती है कि वह शायद ताला खुला छोड़ाया है। मैंने बताया ना कि उदाहरण के लिए समझिए कि जैसे गेट में ताला मार के आप चले गए कोचिंग या कहीं कॉलेज या घूमने, लेकिन आपको अचानक से माइंड में घूमते घूमते ख्याल आया कि ओ मैं तो गेट के खुला छोड़ के आ, आ गया है, बल्कि आप गेट में ताला मार चुके हैं, लेकिन फिर भी आपको अपने ऊपर विश्वास नहीं हो रहा है कि हम ताला मार के आए हैं या नहीं आए हैं, समझ गए ना। तो इस प्रकार के जो है मन में चीज़ें उत्पन्न होने लगता है, तो यही जो है आपका ऑब्सेशन का एक उदाहरण है, समझ गए। चलिए अब यहाँ पे देखिए अनिवार्य क्रिया बाध्यता, अनिवार्य क्रिया बाध्यता स्नायु विक्षिप्त के कारण, मतलब यह न्यूरोसिस प्रकार का प्रॉब्लम होता है, समझ गए ना। तो यह जो है इसका क्या क्या कारण होता है, ऑब्सेसिव कंपल्सिव डिसऑर्डर का क्या कारण हो सकता है, देख लीजिए। पहला कारण जीनेटिक्स कारण है। आप लोग जानते हैं कि ज़्यादातर जो मानसिक रोग होता है वह उसमें जीनेटिक फैक्टर भी होता है, अनुवांशिक रोग भी होता है। जैसे माता पिता के इस रोग से पीड़ित होने पर बच्चों में यह पाँच से सात प्रतिशत पाया जाता है, अस्सी से नब्बे प्रतिशत मोनोजाइगोटिक और लगभग पचास प्रतिशत दुई डाई डाइजाइगोटिक, समझ गए ना, जुड़वा में इस प्रकार का विकार पाया जाता है, ठीक है ना। देखिए माता पिता से अगर ये रोग अगर बच्चे में माता या पिता किसी से अगर होता है तो यह अनुवांशिक रोग होगा। अनुवांशिक का मतलब ही होता है कि एक से दूसरे पीढ़ी में फैलना। तो अगर माता पिता से अगर बच्चों में ये रोग होता है तो इसका चांसेस पाँच से सात परसेंट होता है, समझ गए ना। अगर वो मोनोजाइगोटिक बच्चा है तो अस्सी से नब्बे परसेंट, समझ गए ना। और अगर वह डाइजोगोटिक है, डाई जाइगोटिक है यानी जुड़वा है, तो इस प्रकार के पचास परसेंट पाया जाता है, समझ गए, जीनेटिक्स फैक्टर। ओके, चलिए दूसरा है जैविक बायोलॉजिकल फैक्टर। बायोलॉजिकल फैक्टर क्या कहता है कि जैसे जैसे ब्रेन में, ब्रेन से संबंधित कोई प्रॉब्लम, समझ गए ना, जैसे झटका आना, इपिलेप्टिक मतलब मूर्छा आना, समझ गए ना, जिसको हम लोग मिर्गी बोलते हैं, या न्यूरोट्रांसमीटर सेरोटोनिन में जो ब्रेन में जो कैसे कुछ ऐसे ट्रांसमीटर वाला हार्मोन है, तो इसके अनियमितता से सिक्रेशन में यानी ब्रेन से संबंधित प्रॉब्लम जो है जैविक कारण ये हो सकता है, समझ गए। चलिए तीसरा है बचपन के अनुभव। कुछ ऐसे बचपन के अनुभव जैसे दूसरों की नकल तथा रोग के कारण किसी निकट संबंधी की मृत्यु, निराशा, अधिक काम करना आदि जीवन की मुख्य घटनाएं भी इसका कारण बन सकता है, समझ गए ना। बचपन के अनुभव जैसे बचपन में आप कुछ ऐसे अनुभव किए हैं, कुछ ऐसे एक्सपीरियंस आपने देखा है जो आपको जो है झकझोर सकता है, पुनः जो है उसका याद दिला सकता है, समझ गए ना, और उसके प्रति आप बहुत ज़्यादा उदास हो जाएंगे, बहुत ज़्यादा जो है निराश हो जाएंगे, समझ गए ना। तो ये सब बचपन के अनुभव जो है व्यक्ति को एक कंपल्सिव डिसऑर्डर होने का उम्मीद रहता है, समझ गए। तो अभी तक क्या देखे हैं, जेनेटिक्स देखे हैं, समझ गए ना, बचपन के अनुभव देखे हैं, और एक और देखे हैं बायोलॉजिकल, समझ गए। चौथा है मनोवैज्ञानिक कारण। मनोवैज्ञानिक कारण का मतलब है कि इसमें कमजोर एवं प्रभावहीन तथा अनुकूल प्रक्रिया का विकास, लक्षणों की पुनरावृत्ति होना शामिल है, ठीक है ना। मनोवैज्ञानिक कारण होता है कि जैसे साइकोलॉजिकल रूप से दबाव पड़ना, ठीक है ना, मतलब मन का उदासी होना या कुछ ऐसे क्रियाओं को करना जो आपके जीवन को प्रभावित करता है, समझ गए ना, यानी मनोवैज्ञानिक साइकोलॉजिकल फैक्टर इसका प्रभाव पड़ता है, समझ गए। चलिए ये हो गया। अब ये हम लोग कारण देख लिए, कारण क्या क्या देखे हैं, साइकोलॉजिकल फैक्टर, बचपन के अनुभव, जैविक कारण और अनुवांशिक कारण, ठीक है। चलिए तो एक कारण लिख दीजिएगा, एक एक लाइन लिख दीजिएगा कि ये हो गया, समझ गए। अब यहाँ पे लक्षण देखते हैं कि देखिए लक्षण क्या क्या होता है। किसी को अगर ऑब्सेसिव कंपल्सिव डिसऑर्डर होता है तो एक तो उदाहरण दे ही दिए, समझ गए ना। अब यहाँ पे लक्षण देख लीजिए, मनोग्रस्ति से संबंधित आशंकाएं। अब इसमें व्यक्ति को लक्षण जो ऑब्सेसिव कंपल्सिव डिसऑर्डर में, समझ गए ना, मनोस्नायु बाध्यता में अगर किसी भी प्रकार के लक्षण होता है तो चलिए देख लेते हैं। लक्षण होता है जैसे मनोग्रसित से संबंधित आशंकाएं, व्यक्ति को लगता है कि वह मानसिक रूप से जो है पीड़ित है, समझ गए ना, इस प्रकार के डाउट होता है, आशंका होता है। गंदी विपरीत विचारों तथा मनोवैज्ञानिक विषय के संबंध मनोग्रसित विकार, जो कंपल्सिव डिसऑर्डर से पीड़ित होता है उसके मन में गंदे गंदे और निगेटिव थॉट आते रहते हैं, अपने अपने से रिलेटेड उसके मन में गंदे विचार भावना, समझ गए ना, विपरीत चीज़ें जो है उसके मन में तरह तरह के भावना उत्पन्न होता है, समझ गए। चलिए नेक्स्ट देखिएगा, वो व्यक्ति हिंसक यौन संबंध अथवा घृणित प्रकृति को मनोग्रसित कल्पना है, ठीक है ना। व्यक्ति को जो है हिंसक मतलब वायलेंस, सेक्सुअलिटी संबंध और घृणित प्रकृति की मनोग्रसित कल्पनाएं करता है, समझ गए ना। मतलब व्यक्ति के अंदर जो है बहुत ज़्यादा सेक्सुअलिटी प्रॉब्लम, समझ गए, घृणित प्रकृति का ए, मतलब हेजिटेट, इस प्रकार के व्यक्ति के अंदर लक्षण पाया जाता है, समझ गए। मनोग्रसित धारणाएं अथवा चिन्ह जो थॉट इक्वल एक्ट के जादुई फार्मूले पर आधारित है, समझ गए ना। ऐसा लक्षण पाया जाता है जो व्यक्ति गलत धारणाओं को ज़्यादा जो है इस पर जोर देता है। व्यक्ति को जो है लगेगा कि संसार में प्रेत बाधा है, हमको जो है कोई प्रेत बाधा पकड़ लिया है, हमको जो है मतलब इस टाइप से उसको जो है गलत गलत आशंकाएं, धारणा, ये सब जो है मन में विचार उत्पन्न होते रहता है। सेक्सुअलिटी जो है थॉट ज़्यादा निकलता है दिमाग में आदमी का, समझ गए ना। हिंसक सेक्सुअली मन में आएगा, वो अपने प्रति या किसी के प्रति बहुत ज़्यादा गलत गलत भावना व्यक्ति के विचार आएगा। तो ये सब जो है लक्षण होता है ऑब्सेसिव कंपल्सिव का, समझ गए। चूँकि व्यक्ति इसमें जो है उसका सोच ही विचार ही प्रभावित होता है, समझ गए। चलिए नेक्स्ट है मनोग्रसित से संबंधित डर। मन में जो है कोई ऐसे मेंटली प्रॉब्लम होने का डर लगेगा उसको, समझ गए ना, जबकि है नहीं ऐसा, लेकिन फिर भी व्यक्ति को डर लगता है। नेक्स्ट है मनोग्रसित अंतः प्रेरणाओं विशेषकर आत्म अपमान संबंधी, समझ गए ना। व्यक्ति को ये लगता है कि उसका जो आत्म अपमान हुआ है किसी से, इस प्रकार के जो है व्यक्ति को लक्षण दिखता है कि हमें कोई अपमान किया है, समझ गए ना। उसके बाद अनिर्वायताएँ, ये समर्पित विशेषताएं नियंत्रक हो सकती है। आम अनिवार्यताएं में धोना, साफ करना, गिरना, निरीक्षण करना, निवेदन करना, मांग करना, दिलासा देना, क्रियाओं को दोहराना, आदेश देना। अनिर्वायताएं का मतलब होता है कि निर अनिर्वाय, समझ गए ना। अनिर्वाय, अनिर्वाय का मतलब क्या होता है? अनिर्वाय का मतलब क्या होता है? अनिर्वाय मतलब नीड। इसमें व्यक्ति को ये लगता है कि हाथ धो लेगा, लेकिन फिर भी व्यक्ति को लगता है कि हमारा हाथ गंदे है, एक बार और धोना चाहिए। इसी प्रकार से वो मन में जो है रिपीट करते करते वो हाथ को कितना बार साफ कर चुका होता है, समझ गए ना। मतलब इसमें व्यक्ति किसी भी चीज़ के लिए इतना ना ज़्यादा बाध्य हो जाता है कि उस क्रिया को बार बार करने लगता है, समझ गए, उसको बार बार करने के लिए बाध्य हो जाता है। इस प्रकार से मन जो है होने लगता है। तो यही जो है OCD होता है। जैसे हाथ धो लेगा, व्यक्ति को लगेगा कि हमारा हाथ गंदा ही है, समझ गए, और वो जो है बार बार उसको फिर से हाथ को धोने लगेगा। कोई भी चीज़ बार बार जो है होने लगेगा और जो है यही चीज़ें जो बार बार क्रिएट होने लगता है, यही जो है व्यक्ति को OCD कहलाता है, समझ गए। तो यहाँ पे आपका लक्षण हो गया समाप्त, अनिर्वायताएँ भी हो गया, समझ गए, जिसमें किसी को बार बार दिलासा देना वगैरह हो सकता है। नेक्स्ट देखिए चिकित्सीय प्रबंध, मेडिकल मैनेजमेंट। इसमें दो चीज़ें होगा, मेडिकल मैनेजमेंट होगा और उसके बाद थेरेपी भी होगा और उसके बाद आपका सर्जिकल प्रबंध होगा। सर्जिकल प्रबंध हम नहीं बताएंगे, आप समझ लीजिए कि किसी को अगर OCD हुआ है तो अभी तक OCD समझ लिए कि क्या लक्षण होता है, क्या कारण होता है, OCD में क्या होता है। तो इसी सब पर तो बेस जो है नर्सिंग प्रबंध होता है। इसी सब के ऊपर तो आप क्या क्या चीज़ें करेंगे इसके लिए आपको एज ए नर्स लिखना है, समझ गए ना। चलिए पहला ड्रग थेरेपी दिया जाता है, इसमें जो है एल्प्राजोलम और जो है बस्पायन, समझ गए ना, बस्पायन, समझ गए, बस्पायन जैसे ट्रैंक्विलाइजर तथा क्लैम्प्रीमाइन, समझ गए ना, क्लैम्प्री क्लैमीप्राइम, क्लैमीप्रामाइन, क्लैमीप्रामाइन और फ्लूऑक्सीटिन जैसे डिप्रेसेंट, डिप्रेसेंटों का प्रयोग किया जाता है, समझ गए। देखिए ड्रग थेरेपी यानी दवाई के द्वारा थेरेपी, दवाई के द्वारा थेरेपी जैसे एल्प्राजोलम, समझ गए ना, एल्प्राजोलम और बस्पायन, समझ गए ना, बस्पायरन, समझ गए, बस्पायरन, बस्पायरन, बस्पायरन और एल्प्राजोलम जैसे ट्रैंकुलाइजर तथा क्लेमीप्राइमिन और फ्लूऑक्सीटिन जैसे डिप्रेसेंट का प्रयोग किया जाता है। तो OCD वाले को एल्प्राजोलम, बस्पायराइन और ट्रैंक्विलाइजर तथा क्लेमीप्राइमिन और फ्लूऑक्सीटिन जैसे डिप्रेसेंट का प्रयोग किया जाता है, याद रखिएगा, समझ गए। नेक्स्ट देखिएगा यहाँ पे बिहेवियर थेरेपी दिया जाता है, मतलब व्यक्ति को व्यवहार को परिवर्तन करने के लिए जो थेरेपी दिया जाता है वही बिहेवियर थेरेपी होता है, समझ गए ना। तो यही जो है होता है, समझ गए। चलिए नेक्स्ट देखिएगा यहाँ पे साइकोथेरेपी दिया जाता है, इसमें सपोर्टिव थेरेपी और विश्लेषक एनालिसिस, साइको एनालिसिस थेरेपी दिया जाता है। इसको साइकोसोशल साइकोथेरेपी में सपोर्टिव थेरेपी और विश्लेषक थेरेपी शामिल है, समझ गए। चलिए नेक्स्ट है ईसीटी दिया जाता है, यह आवर्ती मनोग्रसित अवस्थाओं तथा निराश के लक्षण पाए जाने पर की जाती है, समझ गए ना। ईसीटी कब दिया जाता है, जब व्यक्ति को इसमें डिप्रेशन होने से अगर ये होता हो तो जो है ईसीटी दिया जाता है, समझ गए। चलिए तो ये हो गया आपका, आपका यहाँ पे OCD समाप्त हो गया। अब यहाँ पे OCD के आपके नर्सिंग प्रबंध खुद से लिखना है, मैं ये नर्सिंग प्रबंध नहीं बताऊंगा। चलिए अब हम लोग यहाँ पे देखते हैं Psychopharmacology, मतलब समझ गए ना, Psychopharmacology मतलब मनो औषध विज्ञान, मनोरोग दवाइयों का वर्गीकरण, मनोरोग दवाइयों या मनोरोग औषधि का वर्गीकरण और नर्सिंग प्रबंध सहित लिखना है, ठीक है। चलिए देख लीजिए औषध Psychopharmacology क्या होता है। औषध विज्ञान की वह शाखा जिसके अंतर्गत साइकोट्रोपिक ड्रग अर्थात व्यक्ति के मानसिक व्यवहार को नियंत्रित करने वाली औषधि के प्रभावों व दुष्प्रभावों का अध्ययन किया जाता है, Psychopharmacology कहलाता है, ठीक है। सबसे पहले आपसे पूछेगा कि Psychopharmacology होता क्या है, तो देखिए Psychopharmacology जो होता है यह एक जो है इसके अंतर्गत जो साइकोट्रोपिक ड्रग होते हैं जो मानसिक रोगियों को दिया जाता है तो उसके प्रभाव और दुष्प्रभाव को जो है यहाँ पे अध्ययन किया जाता है, समझ गए। मानसिक व्यवहार को नियंत्रित करने वाला जो ड्रग होता है साइकोट्रोपिक ड्रग, उसके दुष्प्रभाव और प्रभावों का अध्ययन इसी Psychopharmacology में किया जाता है और उसी को Psychopharmacology कहते हैं, समझ गए। चलिए ये हो गया। नेक्स्ट देखिए, साइकोट्रोपिक ड्रग या औषधि वह ड्रग या रसायन पदार्थ है जिनका उपयोग व्यक्ति के व्यवहार व मानसिक क्रियाओं को नियंत्रित रखने व मनोरोगी के उपचार में किया जाता है, ठीक है ना। आप लोग समझ गए कि साइकोट्रोपिक ड्रग एक ऐसा ड्रग है जो जो व्यक्ति के व्यवहार व उसके मानसिक क्रियाओं को नियंत्रित करने के लिए मनोरोगियों के उपचार में इसका इस्तेमाल किया जाता है, साइकोट्रोपिक ड्रग, समझ गए। और यही ड्रग का जो उपचार है, इसका जो है इफेक्ट और साइड इफेक्ट का जो अध्ययन है वो जो है Psychopharmacology के अंतर्गत किया जाता है, समझ गए। चलिए अब चूंकि इसका हमको वर्गीकरण भी पूछा है, आपसे भी पूछ देगा कि Psychopharmacology होता क्या है, जो है इसका विभिन्न वर्गीकरण बताएं, और साथ में एक दो दवाई के दे देगा, कहेगा कि इसका एग्जाम्पल उदाहरण और इसके जो है क्या काम है बताइए। तो चलिए हम लोग इसका वर्गीकरण भी देखेंगे और कुछ दवाइयाँ का एग्जाम्पल और उदाहरण भी देखेंगे। पहला है मनो औषधियों का वर्गीकरण, क्लासिफिकेशन ऑफ साइकोट्रोपिक ड्रग, मतलब मनो औषधियों का क्या कौन सा वर्गीकरण है देख लीजिए। पहला है एंटीसाइकोटिक या न्यूरोलेप्टिक ड्रग। पहला कौन सा ड्रग है? एंटीसाइकोटिक या न्यूरोलेप्टिक ड्रग, इसे मनोविक्षिप्त रोधक दवाइयाँ कहते हैं, समझ गए। दूसरा है एंटी डिप्रेसेंट या एंटी मेनिक ड्रग, इसको जो है हम लोग अवसाद रोधी, मतलब जिसको डिप्रेशन में चला जाता है तो उसको यही एंटी डिप्रेसेंट या एंटी मेनिक दवाइयाँ देते हैं, समझ गए। चलिए नेक्स्ट यहाँ पे देखिएगा कि मूड स्टेबलाइजर, मतलब मन को स्थिर करने वाला दवाई होता है, उसी को मूड स्टेबलाइजर कहा जाता है। नेक्स्ट है एंटी एंजाइटी, एंजाइटी के विरुद्ध काम करने वाला जो दवाइयाँ होता है, चिंता को कम करने वाला, वो एंटी एंजाइटिक ड्रग होता है, ठीक है। नेक्स्ट है anti epileptic drug, anti epileptic जो ड्रग होता है यह जो है मूर्छा जैसे या दौरा पड़ने में काम आता है, इसको एंटी इलेप्टिक कहते हैं, समझ गए। नेक्स्ट है एंटी पार्किंसन, एंटी पार्किंसन जो दवाइयाँ होता है, तो आप कोई भी अगर मानसिक रोग से पीड़ित है और कोई दवाइयाँ ले रहे हैं, एंटी साइकोटिक दवाइयाँ ले रहे हैं, तो इस एंटी साइकोटिक दवाइयाँ का अगर कोई दुष्प्रभाव साइड इफेक्ट होता है तो उसको रोकने के लिए ये एंटी पार्किंसन दवाइयाँ चलाया जाता है, समझ गए। तो ये जो है आपके छः याद करना पड़ेगा कि anti psychotic, anti depressant, mood stabiliser, anti anxiety, anti epileptic और एंटी पार्किंसन ड्रग, समझ गए। चलिए ये हो गया। अब चलिए हम लोग anti psychotic, anti anxietic, anti depressant, anti Parkinson के कुछ जो है हम लोग एग्जाम्पल सहित इसके कार्यों को देखते हैं, ठीक है। चलिए सबसे पहला यहाँ पे देखिए एंटीसाइकोटिक है। ऊपर अभी बताए हैं कि मनोरोगियों को जो है उसके मानसिक रोगों के प्रति जो काम करता है उसको जो है हम लोग एंटीसाइकोटिक कहते हैं, समझ गए। ये ड्रग मुख्यतः साइकोटिक प्रकार की बीमारियों के उपचार में प्रयोग होती है। साइकोटिक मतलब मानसिक रोगियों के उपचार में काम में आता है, ठीक है ना, इसे एंटीसाइकोटिक दवाइयाँ कहते हैं।
कुछ प्रमुख एंटीसाइकोटिक दवाइयों के उदाहरण, कुछ प्रमुख एंटीसाइकोटिक दवाइयों का उदाहरण देखते हैं, जैसे हेलोपेरिडोल, हेलोपेरिडोल, उसके बाद है ओलेंजापिन, उसके बाद है क्लोप्रोमेजिन, समझ गए ना, क्लोप्रोमेजिन और रिस्पेरिडोन, रेस्पेरिडोन, समझ गए ना, रिस्पेरिडोन। क्या याद रखेंगे? हेलीपेरिडोल, हेलीपेरिडोल, हेलोपेरिडोल, ओलेंजापाइन, क्लोरप्रोमोजिन और रेस्पिरेडोन। कम से कम आप इसमें दो याद जरूर रखिएगा, हेरीपेरिडोल और ओलेंजोपिन, समझ गए ना, ओलेंजापिन और हेरीपेरिडोल ये साइ एंटी साइकोटिक दवाई है जो कि जिसको अगर साइकोटिक प्रकार के प्रॉब्लम, मानसिक विकार होता है तो उसको दिया जाता है, समझ गए। चलिए अब यहाँ पे एंटी पार्किंसन दवाइयाँ हैं, देख लीजिए। ये वे दवाइयाँ हैं जो कि एंटी साइकोटिक ड्रग के सेवन के कारण होने वाले दुष्प्रभावों के उपचार हेतु प्रयोग में लाई जाती है। माने माने ये आप कोई अगर साइकोटिक ड्रग ले रहा है, किसी को अगर मानसिक प्रॉब्लम है तो वो अगर एंटी साइकोटिक दवाइयाँ लेता है, समझ गए ना, किसी को अगर सिजोफ्रेनिया है, समझ गए, किसी को अगर मेनिया है, तो इस कंडीशन में वो अगर एंटी साइकोटिक दवाइयाँ का यूज कर रहा है तो इस कंडीशन में अगर उसको कोई साइड इफ़ेक्ट होता है तो उस साइड इफ़ेक्ट को रोकने के लिए ये पार्किंसन दवाइयाँ दिया जाता है, समझ गए। जैसे देख लीजिए ट्राईहेक्सिल फेनिडिल, ट्राईहेक्सिल फेनिडिल एक प्रमुख पार्किंसन एंटी पार्किंसन दवाइयाँ हैं। कौन सा दवाई? एंटी ट्राईहेक्सा ट्राईहेक्सिल फेनिडिल, ट्राईहेक्सिल फेनिडिल, समझ गए। चलिए नेक्स्ट यहाँ पे देखिएगा एंटी डिप्रेसेंट दवाइयाँ हैं। नाम से स्पष्ट है कि जो वैसा दवाइयाँ जो डिप्रेशन के इलाज के लिए, जो अवसाद के रोगियों के लिए जो दिया जाता है, जो उपयोग में लाया जाता है, वो एंटी डिप्रेसेंट दवाइयाँ होता है, समझ गए ना। अब यहाँ पे देखिएगा एंटी डिप्रेसेंट दवाइयाँ कहलाती हैं, समझ गए। समानतः उपयोग में ली जाने वाली एंटी डिप्रेसेंट दवाइयाँ निम्न हैं। कौन कौन से एंटी डिप्रेसेंट दवाइयाँ हैं देख लीजिए। पहला है एमिट्रिप्टिलिन। एमिट्रिप्टिलिन आप लोग नाम सुने होइएगा। एमिट्रिप्टिलिन जो है बहुत ही प्रचलित नींद की दवाइयाँ हैं। अगर किसी को डिप्रेशन होता है तो ये डॉक्टर बहुत लिखते हैं एमिट्रिप्टिलिन, ताकि व्यक्ति आराम से खाकर और जो है सोए रहे, समझ गए। चलिए नेक्स्ट देखिएगा एमिप्रामाइन है। क्या है? एमिप्रामीन है। एमिप्रामाइन जो दवाई होता है ये भी एक प्रकार के एंटी डिप्रेसेंट दवाइयाँ हैं, ठीक है। उसके बाद देखिए मायनसेरिन है, मायनसेरिन है और उसके बाद फ्लॉक्सेटिन है, समझ गए, और सेस्ट्रालिन है। बस दो याद रखिए आप लोग, एमिट्रिप्टिलिन और एमिप्रामाइन, ये दो दवाइयाँ याद रखिए जो कि एंटी डिप्रेसेंट है। आपसे एग्जाम में पूछेगा कि उदाहरण सहित लिखे तो दो लिख दीजिएगा, एमिट्रिप्टिलिन और एमिप्रामाइन ये एंटी डिप्रेसेंट दवाई है, समझ गए। चलिए नेक्स्ट देखिए यहाँ पे है एंटीमेनिक, एंटीमेनिक समझ गए ना, ये दवाइयाँ जो मेनिया उन्माद के मरीजों के उपचार हेतु प्रयोग में लाई जाती है एंटीमेनिक दवाइयाँ कहलाता है। जैसे लिथियम एक प्रमुख एंटीमेनिक दवा है। और मेनिया क्या होता है पता है कि इसमें व्यक्ति बहुत ज़्यादा उत्साहित रहता है, बहुत ज़्यादा खुश रहता है, हद से ज़्यादा किसी किसी बात पर हंसने लगेगा, बहुत ज़्यादा मन जो है इसमें व्यक्ति को विचलित रहता है, उड़न फ्लाइट ऑफ आइडिया होता है, समझ गए ना, तो ये एंटीमेनिक होता है, समझ गए। चलिए नेक्स्ट यहाँ पे देखिएगा आप लोग एंटी एंजाइटी दवाइयाँ। एंटी डिप्रेसेंट में कौन दवाई था, एमिट्रिप्टिलिन और इमिप्रामाइन, समझ गए, याद रखिएगा। अब यहाँ पे हम लोग देखते हैं एंटी एंजाइटी है। एंटी एंजाइटी ये दवाइयाँ एंजाइटी के उपचार हेतु प्रयोग में लाई जाती है, समझिए। एंजाइटी क्या होता है कि बहुत ज़्यादा घबराहट, बहुत ज़्यादा डर से व्यक्ति के अंदर एंजाइटी उत्पन्न होता है, समझ गए। उदाहरण लोराजीपाम, समझ गए ना, लोराजीपाम और डाइजीपाम, एन एल्प्राजोलम, एल्प्राजोलम, समझ गए ना, और क्लोनाजीपाम, ये सब जो है एंटी एंजाइटी दवाएं हैं। किसी को अगर घोर चिंता होता है तो जो है डाइजापाम जो है एंटी डिप्रेसेंट में भी काम आता है, समझ गए। क्लोनाजीपाम, एल्प्राजोलम, लोराजीपाम, समझ गए ना, ये सब दवाइयाँ एंटी एंजाइटी है, याद रखिएगा। डाइजापाम और लोराजीपाम, एल्प्राजोलम और क्लोनाजीपाम, इसमें जितना याद रहे डाइजापाम और एल्प्राजोलम याद रखिएगा और लोराजीपाम याद रखिएगा, समझ गए, एंटी एंजाइटी, समझ गए। चलिए अब नेक्स्ट हम लोग यहाँ पे देखते हैं, क्वेश्चन आपसे पूछेगा मनोरोग अस्पताल में रोगी के किसी साइकेट्रिक हॉस्पिटल में, मेंटल हॉस्पिटल में किसी भी कोई मरीज मेंटल हॉस्पिटल में किस रोगी का भर्ती किया जाएगा, मेंटल रोगी का ही ना। तो वैसे रोगी को अस्पताल में भर्ती और छुट्टी की कौन कौन सी प्रोसेस होता है इसको जो है बताना है। दस नंबर पाँच नंबर में पूछते रहता है हमेशा, ठीक है। चलिए देखिए, पहला है मानसिक रोगी को अस्पताल में भर्ती होने की विधि स्वास्थ्य व अनेक स्थितियों पर निर्भर करती है। मनोरोगियों को निम्न प्रकार से अस्पताल में भर्ती किया जा सकता है। पहले हम लोग एडमिट एडमिशन का देखेंगे, फिर जो है हम लोग देखेंगे क्या चीज़ का, डिस्चार्ज का। तो चलिए एक मनोरोग को, मानसिक रोगियों को मनोरोग अस्पताल में किन किन विधियों के तहत जो है भर्ती कर सकते हैं, चलिए हम लोग देखते हैं। पहला है स्वैच्छिक आधार पर, ठीक है ना। स्वैच्छिक आधार पर कोई व्यक्ति है, अगर उसको लगता है कि हमारा मानसिक संतुलन बिगड़ रहा है, बहुत ज़्यादा डिप्रेशन में जा रहे हैं, तो इस कंडीशन में वो व्यक्ति हिंसक हो या बहुत ज़्यादा दुखी हो, उससे पहले जो है जाता है मेडिकल ऑफिसर के सामने में और वह रिटर्न या ओरली रूप से प्रार्थना करेगा, रिक्वेस्ट करेगा कि हमारा मानसिक संतुलन ठीक नहीं लग रहा है, प्लीज़ हमें जो है यहाँ पे एडमिट कर लीजिए मेंटल हेल्थ हॉस्पिटल में, ठीक है ना, वार्ड में भर्ती कर लीजिए, ठीक है। अब इस प्रार्थना इस प्रार्थना को जो है, जो पेशेंट अगर हॉस्पिटल में जाने लायक नहीं है, उग्र हो, तो स्वैच्छिक रूप से उसका जो है रिश्तेदार या उसका पेरेंट भी जो है जाके मेडिकल ऑफिसर के सामने में जो इंचार्ज होगा हॉस्पिटल का, उसके सामने में जाकर रिक्वेस्ट करेगा कि सर इस पेशेंट का ये प्रॉब्लम है, बहुत ज़्यादा मेंटली प्रॉब्लम है, इसको भर्ती कर लिया जाए, तो ये जो है एडमिट कर लिया जाएगा। तो ये स्वैच्छिक आधार पर हो गया, समझ गए। चलिए उसके बाद नेक्स्ट है आपका विशेष परिस्थितियों में अस्पतालीकरण, ठीक है ना, विशेष एडमिशन अंडर स्पेशल सरकमस्टांस, समझ गए। यदि कोई रोगी अस्पताल में भर्ती न होना चाहता हो या उसमें निर्णय लेने की क्षमता अनुपस्थित हो तो रोगी के संबंधियों द्वारा मेडिकल ऑफिसर के समक्ष एक प्रार्थना पत्र प्रस्तुत करना पड़ता है, जिसके साथ दो चिकित्सीय प्रमाण पत्र होना आवश्यक होता है, ठीक है। देखिए पहला है कि विशेष परिस्थितियों में आपातकाल, अगर कोई व्यक्ति बहुत ज़्यादा हिंसक हो चुका है या व्यक्ति जो है खुद से नहीं एडमिट हो सकता है, नहीं निर्णय ले सकता है, तो इस कंडीशन में जो मेडिकल ऑफिसर होते हैं उसके सामने जो उसके संबंधी होते हैं रोगी के, वो प्रार्थना करते हैं और इसमें जो है प्रमाण पत्र, कम से कम दो प्रमाण पत्र चिकित्सीय डॉक्टर का प्रमाण पत्र होना आवश्यक होता है, तभी जाके इस परिस्थिति में पेशेंट को एडमिट किया जाता है। तो विशेष परिस्थिति में अस्पतालीकरण, समझ गए। चलिए नेक्स्ट देखिएगा, मजिस्ट्रेट के सामने पेश करके, मजिस्ट्रेट के सामने पेश करके अगर कोई पुलिस इस प्रक्रिया में होता है, मजिस्ट्रेट मतलब जो न्यायालय, जो दंडाधिकारी होते हैं ना अनुमंडल में, न्यायालय में, तो वहाँ पे क्या होता है कि जैसे आसपास में इलाका में कोई पागल व्यक्ति है, कोई उग्र उत्पात मचाने वाला कोई भी हिंसक व्यक्ति है, घूम रहा है, वो उससे किसी को खतरा है, तो पुलिस क्या करता है कि उसको पकड़ता है और पकड़ के 24 घंटे के अंदर जो है मजिस्ट्रेट के सामने पेश करता है उसको, ठीक है। और पुलिस जो है बताती है वहाँ पे कि साहब महोदय, ये जो व्यक्ति है, ये व्यक्ति दूसरे को जो है या खुद को जो है हानि पहुँचा सकता है, ये जो है खुला घूम रहा है जिससे आसपास के लोगों को डर है, क्योंकि यह व्यक्ति मानसिक रूप से ग्रसित है, इसको जो है कृपया आदेश किया जाए और जो है इसे मेंटल हॉस्पिटल में भर्ती किया जाए, समझ गए। तो इस कंडीशन में जो मजिस्ट्रेट होते हैं वो पुलिस के बात सुनते हैं और पहले जो है जांच का आदेश देते हैं कि पहले इसका जांच करवाइए, स्थिति जानिए, फिर जो है जांच उच हो जाता है, मेडिकल ऑफिसर जो है इसको जांच उच करने के बाद फिर रिपोर्ट देते हैं, फिर मजिस्ट्रेट के सामने उसको पेश किया जाता है और उसको स्थिति को, टेस्ट को, जाँच को देखते हैं मजिस्ट्रेट और लगता है कि इस पेशेंट को भर्ती करना है तो जो है उसको भर्ती करने का आज्ञा देते हैं, समझ गए। तो ये जो है मजिस्ट्रेट के सामने पेश करके किसी भी मानसिक मानसिक रोगियों को जो कैदी के रूप में हो या जो पागल व्यक्ति हो उसे जो है मजिस्ट्रेट के सामने पेश करके भर्ती किया जा सकता है, समझ गए। चलिए अब यहाँ पे देखिए, मानसिक रूप से बीमार कैदी या अपराधी, समझ गए ना। अब कोई ऐसे कैदी है, समझ गए ना, कोई ऐसे कैदी है, होता है ना कि बहुत सारे घटना करके जेल में गया रहता है, कैदी रहता है, तो उसका मेंटल डिस्टर्ब हो जाता है पिछले के घटनों के लेकर या कुछ ऐसे घटनों के लेकर उसको जो है मेंटली डिस्टर्ब हो जाता है। तो उस कंडीशन में वो जो कैदी होता है उत्पात मचाने लगता है, एकदम पागल की तरह हो जाता है। तो इस प्रकार के जो मानसिक रूप से जो बीमार कैदी या जो अपराधी होते हैं तो जो इस कंडीशन में आ जाता है, मैं हॉस्पिटल में मारपीट झगड़ा गाली गलौज करने लगता है दूसरों के साथ जेल में, तो जो है वहाँ पे जो पुलिस होते हैं, जो जेल के अधीक्षक होते हैं, वो क्या करते हैं कि इस मजिस्ट्रेट के सामने में पेश करते हैं और कहते हैं कि महोदय, ये जो कैदी है या जो अपराधी है, ये मानसिक रूप से इसका संतुलन खो दिया है, ठीक नहीं है, इसे जो है आगे इलाज करवाया जाए इसे मानसिक अस्पताल में। तो इसके लिए मजिस्ट्रेट आज्ञा देते हैं पहले दस दिन का और कहते हैं कि इस दस दिन में इसका जो है हर एक जांच करवाइए, अवलोकन करवाइए कि क्या सच में यह मानसिक रूप से पीड़ित है या जानबूझ के ऐसे कर रहा है। अगर दस दिन में जांच में आ जाता है कि हाँ रियलिटी में ये मानसिक रूप से ग्रसित है, तो फिर जो है उसको मजिस्ट्रेट ये ऑर्डर देते हैं कि ठीक है, तीस दिनों के लिए जो है आप इसे भर्ती कर दीजिए मानसिक अस्पताल में, ठीक है। तो ये जो है मानसिक रूप से बीमार कैदी या अपराधी को इस प्रकार से भर्ती किया जाता है, समझ गए। पांचवा, समझ गए ना, पांचवा भर्ती करने का लास्ट प्रोसेस है आपातकालीन भर्ती करना, ठीक है ना। आपातकालीन भर्ती करने का मतलब है कि कोई ऐसा व्यक्ति है जो मानसिक रूप से ग्रसित हो चुका हो और लगता हो कि ये व्यक्ति खुद को या किसी और को जो है इतना ज़्यादा उग्र हो गया है कि खुद को या किसी और को ये घटना कर सकता है, नुकसान पहुंचा सकता है, तो इस कंडीशन को आपातकालीन कंडीशन कहते हैं। क्योंकि इस समय जो व्यक्ति होता है मानसिक रूप से ग्रसित वाला, वो वायलेंट हो गया, हिंसक हो गया है, तो इस कंडीशन में जो है उसे भर्ती कराया जाता है इमरजेंसी पीरियड में। तो ये जो है होता है आपातकालीन भर्ती करना, समझ गए। तो ये जो है पांच प्रकार से पेशेंट को भर्ती कर सकते हैं। किस किस आधार पर? स्वैच्छिक आधार पर, ठीक है ना। उसके बाद है स्वैच्छिक आधार पर हो गया तो विशेष परिस्थितियों में, ठीक है ना, विशेष परिस्थितियों में फिर मजिस्ट्रेट के सामने पेश करके, ठीक है ना। उसके बाद मानसिक रूप से पीड़ित कैदी या अपराधी को भर्ती करना, ठीक है ना। उसके बाद आपातकालीन भर्ती करना, ये पांच प्रकार से भर्ती कर सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे डिस्चार्ज मतलब निर्वर्तन होने की प्रक्रिया, छुट्टी होने की, तो जिस प्रकार से जिस प्रकार से स्वैच्छिक रूप से भर्ती हुआ था तो यहाँ पे स्वैच्छिक रूप से जो है छुट्टी भी होगा, समझ गए ना। तो इसमें भी जो है प्रार्थना ही करेगा मेडिकल ऑफिसर के सामने, जो पेशेंट होगा वो कहेगा कि हाँ हम अभी रिलैक्स फील कर रहे हैं, अब ठीक है, जो है हमें अब छुट्टी किया जाए। तो इस कंडीशन में जो ऑफिसर होते हैं मेडिकल इंचार्ज, वो उसके जाँच करते हैं और लगता है कि वाकई में फिट हो चुका है तो उसे जो है छुट्टी कर देते हैं। तो ये स्वैच्छिक आधार पर छुट्टी होता है, ठीक है। चलिए दूसरा है आवेदन के आधार पर, ठीक है। आवेदन के आधार पर होता यह है कि इसमें जो है जो भी याचिकाकर्ता होते हैं, जैसे कोई पेशेंट के रिलेशन वाले हो गए या पेशेंट खुद हो गया या जो है कोई और उसके थ्रू जो है ये डालता है मजिस्ट्रेट मेडिकल के सामने या फिर जो है मजिस्ट्रेट के सामने ठीक है ना, कि जो है अब इस पेशेंट को ठीक ठाक लग रहा है, ये पेशेंट को जो है अब पुनः जो है हॉस्पिटल में कैदी के रूप में बुलाना चाहिए, या जो है कोई अगर घर वाला पेशेंट है तो घर पर लाना चाहता है तो इसमें जो है आवेदन देता है और वो आवेदन में अपना पक्ष रखता है और फिर जो है उसे छुट्टी मिलता है, समझ गए। तो ये आवेदन के आधार पर जो है स्वास्थ्य टीम होता है संतुष्ट होने के बाद जो है डिस्चार्ज करते हैं पेशेंट को, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है यहाँ पे देखिएगा, पुलिस द्वारा दाखिल दाखिल कराए गए रोगियों की छुट्टी, ठीक है ना। अब इस इस तरीका में जो भी रोगी होता है जो पुलिस दाखिल कराया है, समझ गए ना, तो उसको जो है मेडिकल ऑफिसर क्या करते हैं कि चेक कर लेते हैं, देख लेते हैं और लगता है कि हाँ अच्छा है, तो जो पुलिस एडमिट कराया है उसको जो है आदेश दे दिया जाता है छुट्टी का, समझ गए। चलिए नेक्स्ट देखिए यहाँ पे मानसिक रोगी मानसिक रोगी कैदी की छुट्टी। जिस प्रकार से मानसिक रोगियों के कैदी और अपराधी का जिस प्रकार से भर्ती था उसी प्रकार से उसका छुट्टी भी यहाँ पे किया जाता है। अब यहाँ पे जो मानसिक रोगी होता है और उसको भर्ती जो कराया गया है तो उस भर्ती में अगर उसको सुधार होने लगता है, हो जाता है, तो अगर उसका इस दौरान अगर उसका अपराध का अगर उसका सज़ा बाकी होता है तो फिर से पुनः जो है पुलिस उसको जो है वहाँ पे रिक्वेस्ट डालती है कि अब इसको हमको ले जाना है, ठीक है, जेल में। और इस कंडीशन में जो है जो मेडिकल ऑफिसर होते हैं वो लेटर लेते हैं उससे और वो लेटर पर जो है आज्ञा देते हैं और फिर जो है मानसिक रोगी वहाँ से अस्पताल में जेल में चला जाता है। तो ये मानसिक रोगी कैदी की छुट्टी, समझ गए। चलिए नेक्स्ट यहाँ पे देखिएगा विशेष परिस्थितियों में छुट्टी। अब कोई ऐसा पेशेंट है जो रहना नहीं चाहता है, ठीक है ना, वो जो है छुट्टी चाहता है कि अभी हम नहीं रहना, हम बिल्कुल ठीक है, तो इस कंडीशन में जो होता है रिक्वेस्ट करते हैं, प्रार्थना करते हैं मेडिकल ऑफिसर इंचार्ज के सामने, और वो जो है उसके जाने से पहले उससे संतुष्ट हो लेते हैं, तब जा जाके जो है उसको छुट्टी जो है आपको पाँच प्रकार से वहाँ पे एडमिट भी था और पाँच प्रकार से यहाँ पे छुट्टी भी है, ठीक है। तो दोनों में लगभग लगभग मैचिंग ही है, बस ध्यान रखना है कि एक जगह पर एडमिट का प्रोसेस होगा और एक जगह पर जो है डिस्चार्ज का प्रोसेस होगा। बाकी जो पॉइंट है पॉइंट से मिलता जुलता है। वहाँ भी जो है मानसिक रोगी कैदी की छुट्टी, समझ गए, वहाँ भी था और यहाँ भी मानसिक विशेष परिस्थितियों में है और वहाँ भी जो है पुलिस द्वारा दाखिला कराया गया है, समझ गए ना, यहाँ भी है, समझ गए। तो ये आपको ध्यान रखना है कि यहाँ छुट्टी की बात होगा और वहाँ पे एडमिट का बात होगा, समझ गए। नहीं पढ़ा होगा तो वो अभी भी समझ सकता है चीज़ को, समझ गए। बाकी जो लोग कंटिन्यू देखते हैं उनको तो फ़ायदा ही होगा। चालीस मिनट अगर वो समय दे देते हैं, तीस मिनट, तो उनके लिए तो फ़ायदा ही फ़ायदा है, घाटा का तो चीज़ है नहीं, और ज़्यादा कंप्लीट हो जाएगा, कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा, समझ गए ना। चलिए बाकी मिलेंगे अगले वीडियो में, धन्यवाद।